चलिए, तो इस वक्त हमारे साथ BJP के नेता प्रभात झा भी जुड़ गए हैं और प्रभात जी, सवाल अब आपसे ही है क्योंकि BJP का पक्ष अभी तक हम सामने रख नहीं पा रहे थे, पहुंचेंगे, बात करेंगे प्रभात जी से, लेकिन सवाल यह है कि JDU ने रामनाथ कोविंद के समर्थन का ऐलान किया तो लालू यादव ने हमला बोला। लालू ने नीतीश को अपने फैसले पर फिर से विचार करने, JDU नेता पवन वर्मा ने कहा कि रामनाथ कोविंद की उम्मीदवारी को समर्थन का फैसला नहीं बदलेगा। यानी दो तरीके के विरोधाभास देखने को मिल रहे हैं, एक तरफ JDU समर्थन दे रहा है और दूसरी तरफ जो उसका सहयोगी है वो कह रहा है कि देख लीजिए फैसले को।
दलित बनाम दलित तो है नहीं। JDU ने तय किया है कि वो रामनाथ कोविंद जी को अपना समर्थन देगी। इस निर्णय को सोच समझकर राय विमर्श के बाद लिया गया है और उसका मूल कारण ये है कि रामनाथ कोविंद जी में हम वो गुण देखते हैं जो हम समझते हैं कि उस नॉमिनी जो सर्वोच्च पद पर महामहिम राष्ट्रपति जी के पद पर रहेगा वो अप, इन अपने दायित्व का निर्वहन कर सकेगा। इसमें कोई राजनीति नहीं है। हमेशा राष्ट्रपति कौन बनेगा ये एक राजनीतिक कन्फ्रंटेशन या विवाद का मामला ही नहीं है। हर पार्टी स्वतंत्र है अपना इस मामले में निर्णय लेने के लिए, तो इसको और किसी परिप्रेक्ष्य में देखना नहीं चाहिए। हम समझते हैं रामनाथ कोविंद जी इस वक्त प्रेसिडेंट इन वेटिंग है, यानी राष्ट्रपति बनने के लिए उम्मीदवार तैयार है। केवल यह देखना था कि जो ये चयन है उसमें गुणवत्ता है कि नहीं। हमारे समझ से है, हमने समर्थन दिया है, उस बात पर हम अटल रहेंगे।
तो अभय दुबे जी, जो अब हम तस्वीर और जो बातचीत सुन रहे हैं उसको देखकर लग रहा है कि राष्ट्रपति पद के चुनाव को लेकर के आपके सहयोगी तो उल्टा ही जा रहे हैं, नीतीश कुमार जी गलत फैसले ले रहे हैं क्या?
हाँ राहुल जी, देखिए, नीतीश कुमार सार्वजनिक जीवन में एक ऐसे व्यक्ति हैं जिन्होंने स्वतंत्र रूप से अपने निर्णय लिए हैं। अब आप देखिए कि बीते दिनों यही सरकार के खिलाफ जब योगा परफॉर्म हो रहा था इंटरनेशनल डे पर।
पर आप सहयोगी हैं सब साथ में, आप साथ मिलकर के बिहार में हैं, अगर अकेले ऐसे ले लेंगे तो, तो बहुत सारे डिसीजन ले सकते हैं।
हाँ बिल्कुल ठीक है।
इसका मतलब आप लोगों की से कुछ है नहीं बिहार में। आलोक जी, जो स्थिति देखने को मिल रही है वो ये भी बताती है कि बाकी हार तो है ही है, एक दूसरी हार आपको राजनीतिक तौर पर बिहार में भी देखने को मिल रही है, आपके गठबंधन में भी देखने को मिल रही है।
नहीं देखिए।
लेकिन राहुल जी, अब मैं फिर कहूँगा कि देखिए, शिवसेना ने पिछले चुनाव में भी BJP का साथ नहीं दिया। ये जो दल हैं <clears throat> ये अपना, ये ठीक है, लालू यादव के साथ भ्रष्टाचार के मुद्दे, उस पर उनके मतभेद, टकराव अपनी जगह है। ये आप कह सकते हैं कि पब्लिक में मैसेज देने की कोशिश नीतीश कर रहे हैं। आपने जो पहले सवाल किया, नीतीश जी बहुत चतुर हैं। आप 2008 का इंटरव्यू देखिए जो उन्होंने खुद Zee News को दिया था, मैं तब उनसे बात की थी, तब भी वो कहते थे मैं कभी भी लालू के साथ नहीं जाऊंगा। वो कभी लालू के साथ जाते हैं, कभी उधर जाते हैं, कभी कांग्रेस के साथ जाते हैं। वो उनका एक अपना, वो प्रधानमंत्री बनना चाहते हैं।
अभी राष्ट्रपति बनवा करके अभी तो प्रधानमंत्री बनना चाहते हैं, वो शरद यादव को साथ नहीं ले सकते, वो किसका साथ देंगे?
हाँ तो ये यही ये पर यही आपको पर ये आपको नहीं लगता है कि ऐसी स्थिति में वो आदमी जो कि एक चेहरा बन सकता था आगे चलकर 2019 के लिए, जिसको एक प्रबल दावेदार के तौर पर देखा भी जा रहा है, वो अपनी पार्टी लेकर एक तरफ खड़ा हो जाता है, कहता है कि जी मैं तो आपका साथ नहीं दे रहा,
अब उनको समझ में आ गया है ना, बनना चाहता हूँ, हो सकता है कभी भाग्य बदल जाए तो अभी तो BJP के पलड़े में रहूँ तो मेरा दो साल और निकल जाए।
तो वहां तो कोई उम्मीद नहीं होगी ना। लेकिन BJP के साथ
नहीं तो BJP उनको समर्थन देके चीफ मिनिस्टर तो बने रहेंगे
नहीं तो ओवरऑल
हाँ इतना हो सकता।
लालू के साथ छोड़ करके।
ओवरऑल अगर आलोक जी अगर देखें, विपक्ष की सिर्फ ना बात की जाए, Nitish Kumar के साथ साथ पूरा ओवरऑल विपक्ष देखा जाए तो ये तो फिर कन्वीनियंस की राजनीति हो गई ना। आज आपको जरूरत पड़ी, आप एक साथ हो लिए, जैसे ही आपका मकसद पूरा हो जाएगा, और जो अभी हमने पिछले काफी रिकॉर्ड में देखा भी, फिर आप अपनी जरूरत के हिसाब से अलग अलग हो जाएंगे।
देखिए ये कांग्रेस, BJP, एडीएमके, क्षेत्रीय दल, अवसरवादी, यही तो दुर्भाग्य हमारे राजनीति का है कि हमारे यहाँ लोग उस तरह से अवसर देखते हैं, लाभ, राजनीतिक स्वार्थ देखते हैं। कुछ हद तक आइडियोलॉजी वाली बात है, जब कुछ जब ऐसे बड़े मुद्दे आते हैं, चाहे मंदिर का मुद्दा आएगा तो BJP की अपनी आइडियोलॉजी हो सकती है, वो हो सकता है उनके साथ में जो दल आज खड़े हों वो मंदिर मुद्दे पर उनका साथ ना दें।
हम्म। नहीं, पैंतीस साल पहले आप याद कीजिए जब मायावती और Meira Kumar जो है वो आप, आप आमने सामने थी, उन्होंने एक, एक दूसरे के ऑपोजिट होकर चुनाव लड़ा था, और आज वही मायावती जो है वो उनका समर्थन भी कर देती हैं जरूरत के हिसाब से।
आज आप देख रहे हो मायावती जी तो BJP के कंधे पर बैठकर ही सत्ता में आई थी, इसलिए ये तो मत कहिए कि वो उनके साथ उनके साथ तो खड़ी ही नहीं थी, वो तो BJP के ने उनको बनाया, मुलायम सिंह को हटा करके मायावती को BJP ने बनाया, मायावती उसके बाद मायावती को गिरा दिया, तो सब एक दूसरे के साथ आते जाते रहे।
हम्म।
कांग्रेस भी उनके BJP के साथ गई, कभी मुलायम साथ में गए, आज भी मायावती तो दो दिन पहले NDA का साथ देना चाह रही थी, लेकिन उसके बाद क्या किया उन्होंने, आज वो कह दिया कि नहीं मैं मीरा कुमार के साथ जाऊंगी। तो ये आपकी बात सही है कि बिल्कुल अवसरवादिता है, जो उन्हें जहां हित दिखता है तात्कालिक वो उसके हिसाब से काम कर रहे हैं।
हम्म।
अभय जी, लेकिन अब सवाल यही खड़ा हो रहा है और आपसे बार बार इसलिए पूछ रहे हैं क्योंकि आप कह रहे थे कि ये तो एक लड़ाई है जो कि बतानी चले पर पड़ेगी और उसके साथ साथ आपको कैडर को एक संदेश भी देना पड़ेगा कि हमारी तरफ से जंग जारी है। कैडर को ये भी तो संदेश जाएगा कि आपके सहयोगी आपके साथ नहीं खड़े हुए हैं, जिसको एक आप चेहरे के तौर पर जिसकी बात आप लगातार करते रहते हैं कि देखिए सुशासन है, वही शख्स आपसे अलग होकर के खड़ा हो गया है। कैडर ये भी तो समझेगा।
नहीं देखिए राहुल जी, एक बात बिल्कुल समझ लीजिए, मैं ज़्यादा पीछे मत जाइए। प्रणब मुखर्जी साहब का जब चुनाव था, जब प्रतिपक्ष को पता था कि उनकी क्या परिस्थितियां होने वाली, सात लाख तेरह हज़ार जो वोट वैल्यू थी वो प्रणब मुखर्जी साहब को मिले और तीन लाख पंद्रह हज़ार वोट संगमा जी को मिले, और ये पहले से बात पता थी, मगर फिर भी प्रतिपक्ष ने, NDA ने, भारतीय जनता पार्टी ने उम्मीदवार उतारा। हम तो यही अपेक्षा करेंगे कि समूचा प्रतिपक्ष ये देख ले बिहार की बेटी को नीतीश कुमार जी या उनके जो इलेक्टेड,
ये तो ये वही बात हुई ना कि हमें पता है कि अगर सामने वाले ने गलती की तो हम भी वही गलती करेंगे। क्या ये क्या ये इस परिपाटी पर राजनीति हो रही है। अभय जी आपके पास पहुंचूंगा, लेकिन रविंद्र रविंद्र सवाल यहाँ यह भी है जो मैंने आपसे पहले पूछा था कि आपको आज BJP के नेताओं के चेहरे किस तरीके के दिख रहे हैं JDU के फैसले के बाद, ये बड़ा महत्वपूर्ण हो जा रहा है क्योंकि यहां हम सिर्फ राष्ट्रपति चुनाव नहीं देख रहे हैं।
नहीं, ये गलती नहीं है राहुल जी।
क्या BJP को अब कुछ उम्मीदें बिहार की तरफ ज्यादा दिखाई देनी शुरू हुई हैं इस फैसले के बाद से? और आगे आप, हाँ, आगे आपको दिख क्या रहा है इससे?
BJP की संतुष्टि किस बात पर ज्यादा है अभी? हम्म।
देखिए राहुल, जब से नीतीश कुमार ने समर्थन की घोषणा की थी, BJP के नेताओं ने नेताओं के अगर देखा जाए तो मुंह पर ताले बंद है, क्योंकि कोई खुलकर नहीं बोल रहा। उनका साफ तौर पर कहना कि बिहार के गवर्नर थे, अच्छे संबंध थे, अच्छा इन्होंने संवैधानिक दायित्वों का निर्वहन किया रामनाथ कोविंद जी ने, दोनों मुख्यमंत्री और राज्यपाल के अच्छे संबंध थे संविधान के दायरे में, इसलिए उन्होंने समर्थन किया बिहार के राज्यपाल के तौर पर। और इसको आगे की सियासत पर आप नज़र मत रखिए, यानी कहीं ना कहीं BJP को अभी फिलहाल यही लग रहा है कि नीतीश कुमार ने लालू यादव को पटकनी देने के लिए या फिर लालू यादव को एक लिमिटेशन में रखने के लिए उन्होंने यह फैसला लिया है। आगे नीतीश कुमार क्या करेंगे उनको भी नहीं पता, क्योंकि देखिए राहुल, आपको याद होगा 2012 में जब नीतीश कुमार NDA में थे तो उन्होंने यूपीए के कैंडिडेट प्रणब मुखर्जी को समर्थन दिया था। आज वो NDA में नहीं है, लगभग यूपीए में है या यूपीए के बाहर से समर्थन दे रहे हैं, NDA का समर्थन कर रहे हैं। तो नीतीश कुमार के बारे में कहना काफ़ी मुश्किल होगा क्योंकि उनकी अपनी सियासत होती है। BJP काफ़ी कोशिश है इस मामले को लेकर कि क्या 2019 में वो हमारे साथ आएंगे, क्योंकि उन, उनको लग रहा है नीतीश कुमार और लालू यादव के बीच में सब कुछ सही नहीं चल रहा है, जो देखने में भी आता है। और जब तक लालू यादव, लालू यादव कोई फैसला नहीं लेते हैं या नीतीश कुमार नहीं लेते हैं।
ये यही सवाल है रविंद्र, और यही सवाल यहां पर खड़ा होगा कि राष्ट्रपति चुनाव के बाद क्या वो दूरियां जो कि अभी तक दबी छुपी थी, दबी जुबान से बात की जा रही थी लालू यादव और नीतीश कुमार के बीच में, वो खुल करके सामने आएंगी और क्या ये दिक्कत बिहार में ज्यादा बड़ी हो सकती है? लेकिन मुझे लगता है पूर्णिमा, इस सब के बीच में एक बड़ा सवाल ये भी है कि क्या हम इस परिपाटी को ये मान के चलें कि चुनाव है इसलिए हर पार्टी को अपना उम्मीदवार खड़ा करना है और चुनाव लड़ाना ही है।
हम्म।
हमारे साथ इस वक्त संविधान विशेषज्ञ हैं जीसी मल्होत्रा साहब। मल्होत्रा साहब, सवाल सबसे बड़ा यही है कि राष्ट्रपति पद को जब हम देखते हैं तो क्या ये जरूरी हो जाता है कि चुनाव लड़ाना ही है, फाइट करानी है, या फिर अगर हम एक संदेश दें कि सारी पार्टी मिलकर के एक एक उम्मीदवार के साथ खड़ी होती है तो शायद एक दूसरा संदेश जाएगा और संविधान के लिए भी एक मजबूती भरा कदम हो सकता है।
ये बात आप सही कह रहे हैं कि जो भी पद ऐसे हैं जहां पर गरिमा भी है और बगैर पार्टी कंसिडरेशन किए हुए काम करना है, जैसे स्पीकर का ही होता है। अब यूके में देखिए तो स्पीकर निर्विरोध चुने जाते हैं, उनका कंटेस्ट भी नहीं होता है, इसीलिए वहाँ कहते हैं वंस स्पीकर ऑलवेज स्पीकर। इसी तरह फिर भी यहाँ इलेक्शन होते हैं। अब प्रेसिडेंट का जो इलेक्शन है वो इलेक्शन के बाद में ऑल पार्टी कैंडिडेट ही समझा जाता है, पर अभी आप अभी तक आज तक जितने इलेक्शन हुए हैं एक निर्विरोध हुआ है, वो भी वहाँ नीलम संजीव रेड्डी के केस में आ, बाकी कैंडिडेट्स के जो नॉमिनेशन पेपर थे वो रिजेक्ट हो गए थे, इसलिए वो निर्विरोध चुने गए थे, अनकंटे वो अनकंटेस्टेड हो गया था। आज तक सब कंटेस्ट हुए हैं और चाहे कंटेस्टेंट को बहुत कम भी मिले हों वोट, जैसे टी एन सेशन के केस में पाँच परसेंट वोट मिले थे सिर्फ उसको, पर कंटेस्ट हुआ था। तो अच्छा तो ये है जैसे परिपाटी BJP वालों ने ओपोजिशन से मिलके चाही थी, तो अच्छा होता कि दोनों जने मिलके किसी तरीके से किसी एक नाम पे एग्री कर लेते। अब उसके लिए ज़रूरी था कि वो भी अपने नाम देते, वो भी अपने नाम देते और जो बेस्ट कैंडिडेट सबको लगता उसको चुन लिया जाता। अब यूनैनिमिटी दिखाने की कोशिश तो की जाती है दोनों तरफ से, पर सब अपना अपना कैंडिडेट चाहते हैं। जय रामनाथ कोविंद जी वहाँ गवर्नर बिहार के रहे हैं और उनका कार्यकाल बहुत अच्छा रहा है, इसलिए नीतीश जी ने भी उनके लिए एग्री कर लिया।
हम्म।
अब मीरा कुमार जी भी इन्होंने जो किया वुमेन कैंडिडेट हैं और आज तक सिर्फ प्रतिभा पाटिल ही सिर्फ वुमेन कैंडिडेट हुई हैं इलेक्ट, तो उन्होंने ये कंटेस्ट कर दिया, दलित भी हैं और कंटेस्ट के लिए दे दिया ये सोच के।
ठीक, लेकिन लेकिन जैसा जैसा एक संदेश दिया जा सकता था राहुल, वैसा संदेश नहीं दिया गया।
और तीसरी बात, क्योंकि एंटी डिफेक्शन लॉ इस पर लागू।
और ख़ास तौर पे बात यह हो गई कि जब BJP ऑपोजिशन में हुआ करती थी तो उस वक्त जो उसने किया, कांग्रेस ये कह रही है कि भाई ये तो परंपरा है, चलिए हम भी कर लेते हैं। लेकिन लेकिन मेरा सवाल आलोक जी इस बात पर है, और हमें हमारे साथ BJP प्रवक्ता होते तो मैं उनसे सवाल पूछती, हालांकि वो अभी हमारे साथ है नहीं। लेकिन अब इसमें BJP के लिए संतुष्टि भरी बात क्या है, क्योंकि देखिए यहाँ पर इस पूरे सिनारियो को देख के समझ में आता है कि विपक्ष की ये कोशिश थी कि पूरा विपक्ष हम एकजुट दिखाएं, यानी कि एक तरफ BJP हो जाए और दूसरी तरफ पूरा विपक्ष, और 2019 के लिए भी एक मैसेज जाए, लेकिन विपक्ष भी छटक गया। अब इसमें BJP खुश किस बात पे हो कि एक कि विपक्ष में एक तरह का अलगाव देखने को मिल रहा है, एक तरह की फूट देखने को मिल रही है, या फिर दूसरी तरफ BJP ने जो स्ट्रेटेजी अपनाई थी presidential candidate को लेकर, कहीं ना कहीं विपक्ष ने उसका जवाब भी दे दिया है अपने कैंडिडेट को उतारकर।
नहीं पूर्णिमा, इसमें कोई शक नहीं कि भारतीय जनता पार्टी को एक तरह से देखिए बीजू जनता दल का साथ आना उड़ीसा में, जबकि उसको भी उनके साथ चुनाव लड़ना है, <clears throat> उसी तरह से नीतीश का साथ आना।
हम्म।
सो BJP ने अपना कार्ड बड़ी चतुराई के साथ, और कहेंगे BJP क्या, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का, क्योंकि जो कुछ स्ट्रेटेजी है वो उनकी और अमित शाह जी की है, इसलिए उन्होंने अपने ढंग से, और उनको देखिए ऐसा नहीं है, आप और हम मीडिया में भी जो लोग रहे हैं, मीरा कुमार जी के नाम की चर्चा थी, रा, राज गांधी उनकी गांधी की चर्चा थी, गोपाल गांधी की चर्चा थी, कई नाम थे, लेकिन लग रहा था कि मीरा कुमार भी हो सकती हैं।
हम्म हम्म।
तो उस दृष्टि से उनको काउंटर करने के लिए और कौन दल साथ आ सकते हैं डीएमके। आप देखिए तेलंगाना और टीडीपी और ऐसे वो सब साथ में टीआरएस वो साथ में आ रही है।
हम्म।
तो इससे ऐसा लगता है कि प्रतिपक्ष को बांटने में बड़े हद तक और वो NDA के साथ दिखाई दें, खास करके ऐसे महत्वपूर्ण मुद्दे पर, जीएसटी के मुद्दे पर भी सबको साथ लेने का अभी जो इस समय दिखाई दे रहा है, तो एक छत्र राज भाजपा का है, ये संदेश देने की कोशिश तो है। ये ठीक है कि उसके बाद भी प्रतिपक्ष इसलिए भी खड़ा हो रहा है कि ये न लगे कि सब कुछ भारतीय
हम्म। कि हमने तो गिव अप ही
कि एक तरफा सारा का
जनता पार्टी को हमने सौंप दिया है
कर दिया, हमने दे दिया सब।
सारा मामला चल रहा है।
और समर्पण, जैसा जो राहुल जी कह रहे थे, तो समर्पण भी करना ऐसा लगता है कि प्रजातंत्र के लिए मुझे तो लगता है BJP को सूट भी करना चाहिए कि लगे कि हम लोहा लेकर के, हम युद्ध करके विजय हुए हैं, बिना युद्ध किए केवल समर्पण करके विजय होना विजयी शायद नहीं हो जाता।
हम्म।
अभय जी, यही सोच करके चुनाव में आप अपने उम्मीदवार को लेकर के सामने आए और मैं अब आपसे यही कह रहा हूं कि आप उस तलवार पर हैं जहां एक तरफ कुआं और दूसरी तरफ खाई है। आप उस स्थिति में हैं जहां पर यह तय है कि आपको दो हार होंगी, एक जो आंकड़े बताते हैं उस हिसाब से राष्ट्रपति चुनाव, दूसरा आपका सबसे महत्वपूर्ण हिस्सा बिहार। मान रहे हैं आप कि ये दो हार है?
राहुल जी देखिए, बुनियादी रूप से जब भारतीय जनता पार्टी ने कहा कि हमने प्रचारित करने की कोशिश की कि दलित उम्मीदवार दिया है, तब हमने अपने स्मृति पटलों को चिन्हित किया कि मोदी सरकार आने के बाद 40 वेलफेयर की स्कीम दलितों की थी वो ख़त्म कर दी गई, पैंतालीस हज़ार तीन एट्रोसिटी के मुकदमे 14 परसेंट बढ़ गए, एससी सब प्लान को ख़त्म कर दिया गया, 31 परसेंट बैकलॉग जो शेड्यूल कास्ट का था उसमें अपॉइंटमेंट्स नहीं हुए, जो प्री मैट्रिक स्कॉलरशिप है वो आठ सौ आठ सौ बयासी करोड़ रुपए से घटाकर 50 करोड़ कर दिया।
अच्छा, इसलिए आप एक दलित उम्मीदवार को सामने लेकर आए, इसीलिए इसीलिए अभय जी, क्या राष्ट्रपति पद के लिए आपको सारी राजनीतिक पार्टी को यह ध्यान रखना होगा कि कौन सा उम्मीदवार किस जाति का है?
तो दलितों के साथ न्याय तो नहीं किया।
क्या आप जाति देख करके यह तय करेंगे?
ये तो भार ये भारतीय जनता पार्टी ने प्रचारित किया, हमने कतई नहीं किया।
और आपने क्या किया?
अब
आपने क्या किया?
हमने तो ये लड़ाई पहले भी लड़ी और एक
आपने क्या किया अभय जी?
अभय अभय दुबे जी, फिर अगर अपने प्रेसिडेंशियल
एक लंबा मीरा कुमार जी को इस इस
अभय जी,
कैंडिडेट के सिलेक्शन के लिए अगर अगर कांग्रेस या फिर ये कहा जाए कि विपक्ष कुछ स्ट्रॉन्ग पॉइंट्स रखती है, तो वो स्ट्रॉन्ग पॉइंट्स हैं क्या, किस आधार पर?
संकुचित
सिर्फ इसीलिए क्योंकि BJP ने अपना Dalit Candidate उतार लिया और उसे लेकर चर्चा होने लगी तो हम भी उसके ऑपोजिशन में जो है एक Dalit Candidate उतार लें।
देखिए
और किन चीजों को कंसिडर किया गया कि आप अपना presidential candidate रख रहे हैं और विपक्ष अपने आप को मजबूती के साथ देख पाएगा?
समूचे प्रतिपक्ष ने जब ये निर्धारित किया, कई सारे नाम थे, मुंगेकर जी थे, सुशील कुमार शिंदे थे, मीरा कुमार जी थी, कई नाम थे, मगर मगर हाँ हाँ सत्रह जितना जित जो स, स, देखिए नहीं, वो तो शिवसेना ने भी शिवसेना ने भी NDA में रिवोल्ट किया और आज भी जो बयान शिवसेना का है उन्होंने कहा कि हम बहुत भारी मन से समर्थन कर रहे हैं।
समूचा प्रतिपक्ष नहीं था अभय जी, समूचा नहीं था। जो बात सामने आ रही है उसमें तो लग रहा है आपके सहयोगी एनसीपी भी साथ में नहीं थे, JDU जा ही चुके थे, बहुत मुश्किल लगा आपको कन्विंस करने में।
मगर ये समझ लीजिए, पांच बार मेंबर ऑफ पार्लियामेंट मीरा कुमार जी रही है, इस देश की पहली लोकसभा महिला लोकसभा अध्यक्षा पहली रही हैं, वो सोशल जस्टिस में कैबिनेट मंत्री रही हैं।
एक ब्रेक ले रहे एक ब्रेक ले रहे हैं अभय जी, ब्रेक के बाद <clears throat> आपके पास जरूर आऊंगा। मैं आलोक जी ये समझने की भी कोशिश करूंगा कि ये बड़ी अजीब स्थिति है। शिवसेना ने BJP के साथ किया, ठीक है, पर आज की स्थिति में जब यूपीए खासतौर से कांग्रेस जिस हालात में खड़ी हुई है, वहां पर इस तरीके का कदम लेना ये जानते हुए भी कि बहुत नुकसान होने वाले हैं।
और इन सब के बीच में संसद भवन की तस्वीरें भी हैं, जहां पर जिसे हम शक्ति प्रदर्शन कह रहे थे, यानी कि चीफ मिनिस्टर्स जो हैं BJP रूल स्टेट के, जो कुछ यहाँ रहने वाले हैं, उनकी तस्वीरें भी आने लगी हैं। देवेंद्र फडणवीस पहुंच चुके हैं, चंद्रबाबू नायडू यहाँ पर पहुंच चुके हैं और अब से कुछ ही देर में जो पौने बारह का वक्त था जब नामांकन दाखिल करेंगे और उस वक्त की ये तस्वीरें, प्रधानमंत्री मोदी भी मौजूद रहने वाले हैं, अमित शाह भी मौजूद रहने वाले हैं। हालांकि अभी देवेंद्र फडणवीस, चंद्रबाबू नायडू पहुंच चुके हैं और उसकी ये सीधी तस्वीरें हम देख रहे हैं। और रविंद्र कुमार वहां से और ज्यादा डिटेल्स हमें देंगे। एक बार हम फटाफट से रविंद्र का रुख कर लेते हैं। रविंद्र, अभी कौन कौन पहुंचा है? और
देखिए, BJP रूल स्टेट के सभी सीएम लगभग यहाँ पहुँच चुके हैं और NDA रूल के स्टेट के भी सीएम भी यहाँ पर पहुँच गए हैं। अब इंतजार है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का, जो लगभग 11:40 के आसपास यहाँ से गुजरेंगे और पार्लियामेंट के अंदर जाएंगे।
हम्म
उसके पहले पार्टी अध्यक्ष अमित शाह भी आएंगे। कई सारे केंद्रीय मंत्रियों को यहाँ पर उपस्थित रहने के लिए कहा गया। साथ ही जितने भी मंत्री, चाहे इंडिपेंडेंट हो या एमओएस हो, जो दिल्ली में उपलब्ध हैं, उन सबको यहाँ पर आने के लिए पहले से ही फरमान जारी है। तो कहीं ना कहीं ये शक्ति प्रदर्शन भी एक परंपरा भी है, क्योंकि प्रणब मुखर्जी जब का नॉमिनेशन हुआ था उस समय भी कांग्रेस रूल और यूपीए रूल के सारे स्टेट के सीएम वहां पर मौजूद थे। इस बार भी उस परंपरा को निर्वहन करने की कोशिश की जा रही है BJP और NDA द्वारा। जी
ठीक, हम लौटेंगे रविंद्र आपके पास।
आलोक जी, एक सवाल यहाँ पर है। मैं अभी ट्विटर देख रहा था तो Zee News के एडिटर हैं सुधीर जी, उन्होंने एक ट्वीट किया और जिसमें लिखा है उन्होंने कि जिस देश में आज भी राष्ट्रपति का चुनाव दलित के नाम पर लड़ा जा रहा हो, वहाँ जातिवाद को मिटाने की जो बातें होती हैं वो झूठी और खोखली हैं। एक बड़ा मैसेज नहीं है कि आप इतने बड़े, सबसे बड़े पद के लिए आप लड़ रहे हैं और उस पर भी आप सिर्फ जातिगत पर अटके हुए हैं, जाति देख करके आप बात कर रहे हैं, तो फिर हकीकत है कि आप फिर जातिवाद कहाँ से हटा पाएंगे, लोगों की सोच को कहाँ से ख़त्म कर पाएंगे? क्योंकि जो सोच खत्म करने वाले लोग हैं वही उस सोच को फॉलो कर रहे हैं, वही ट्रेंड सेट कर रहे हैं।
देखिए, सुधीर जी का ये ट्वीट बिल्कुल ठीक है, हम और आप सब लोग इस बात से सहमत हैं। और बाबा इसीलिए मीडिया के जरिए भी कहा जाता है कि जाति के आधार पर, धर्म के आधार पर, बल्कि संविधान का तो प्रावधान यही है। राष्ट्रपति का चुनाव नहीं, कोई भी उम्मीदवार जब बनता है विधानसभा या लोकसभा का, उसके लिए भी माना यह जाता है कि वो उससे ऊपर के उठ करके हो। और ऐसी स्थिति में आप जाति को और बढ़ावा देना, वोट बैंक को ध्यान में रखना, जो भी दल करते हैं, ऐसा नहीं। जैसे मैंने कहा ना, पहले कोई अपर कास्ट के लोगों को लेकर के यदि राजनीति होती थी या साउथ में कहीं कुछ लोग करके होता है, उससे अब सत्तर साल की आज़ादी के बाद हमें उससे ऊपर उठना है, उसका एक मैसेज जाना चाहिए। वो कोशिश अभी भी हम उम्मीद ऐसा नहीं करना है, ख़त्म करना चाहिए, चूँकि आप देखिए कि यदि बराक ओबामा पहली बार वहाँ अश्वेत चुने गए थे, तो जबकि हमारे यहाँ तो दलित पहले भी के आर नारायण रह चुके हैं, इसलिए ये कहना, और वो उस आधार पर नहीं थे। शंकर दयाल शर्मा राष्ट्रपति के रूप प्रधानमंत्री माने वो ब्राह्मण नहीं थे, और अटल बिहारी वाजपेयी ब्राह्मण के रूप में नहीं थे। उनके इतने सहयोगी और दलितों में उनका विश्वास था, अल्पसंख्यकों में विश्वास था। तो ऐसे हमारी पुरानी परंपरा रही है, इसलिए उसको ज़्यादा बल देना ये मुझे लगता है कि ये बहुत ही दुखद होगा।
अभय जी, ये सोच तो सकते थे आप कम से कम कि ये जो दलित वर्सेस दलित की लड़ाई चल रही है, सत्तर साल में कम से कम आप ही ख़त्म करते हैं इसको। और एक तरीके से कहा यह भी जा रहा है कि विपक्ष ने ये वर्सेस जो शब्द लाया है वो विपक्ष ही लेकर आया है, दलित वर्सेस दलित का।
नहीं देखिए, ये ये तो भारतीय जनता पार्टी ने पहले प्रचारित किया कि वो आ, एक दलित कार्ड खेल दिया, ये सारे आ, मीडिया ने इस बात को उनके ही प्रायोजित कार्यक्रम था, जबकि मैं नहीं मानता कि कोविंद जी का कंट्रीब्यूशन एक दलित नेता के रूप में सिर्फ है या मीरा कुमार जी का, मीरा कुमार,
नहीं नहीं, कौन सा कार्ड खेला? अभय जी, ये समझ में नहीं आई मुझे आपकी बात जो आप कह रहे हैं कि दलित कार्ड खेला, ये मुझे समझ में नहीं आया अभय जी, दोबारा समझाइए मुझे। अगर उन्होंने अपना एक उम्मीदवार खड़ा किया, वो उम्मीदवार दलित है, चलिए, तो क्या आप ये तय करेंगे कि अच्छा इन्होंने दलित खड़ा किया तो हम भी दलित खड़ा करेंगे?
ये तो भार ये तो भा, भारतीय,
राजनीति तो फिर यहां हुई ना कि दलित वर्सेस दलित, आप दलित वर्सेस कोई और भी खड़ा कर सकते थे।
आप मुझ मुझे ये बत
ऐसी स्थिति में मेरा सवाल सीधा यही है ना आपसे कि फिर ऐसी, हाँ
मुझे ये बताइए राहुल जी,
जी बताइए।
आप निर्धारित, आप बताइए मुझे कि सारे प्रतिपक्ष में जो उम्मीदवार हैं उनमें से मीरा कुमार से कोई बेहतर किसी का जो सोशल कंट्रीब्यूशन हो, जो सोशल सोशल जस्टिस के लिए लड़ाई लड़ी हो, या आ, इतनी लोकसभा की पहली महिला अध्यक्षा जो रही हो, इससे बेहतर कोई उम्मीदवार प्रतिपक्ष दे सकता था तो बताइए।
चलिए, यूपीए में कोई और नेता नहीं है इसके अलावा, इसका मतलब आप ये कह रहे हैं। अब जी आप ये जो बात कह रहे हैं वो चलिए, मतलब आप ये भी बात कह रहे हैं कि यूपीए में उनके अलावा कोई और नेता है।